तो आज पढ़ते हैं हम लोग पार्ट थ्री, हिंदी गद्य साहित्य के विकास की परंपरा के जितने भी प्रश्न थे हम कराने प्रारंभ कर दिए। तो हमने सौ प्रश्न अब तक कर लिए हैं पार्ट टू में, यानी कि पार्ट वन में फिफ्टी, पार्ट टू में फिफ्टी और पार्ट थ्री में भी फिफ्टी करने जा रहे हैं। इसी प्रकार जितने भी प्रश्न हैं आपके होते रहेंगे। ये हिंदी गद्य साहित्य का विकास लगभग समाप्त होने की कगार पर है। फिर हिंदी काव्य साहित्य के विकास पर देखेंगे। इसके पहले हम आपको कुछ जीवन परिचय करा देंगे, कुछ गद्य खंड के कुछ चैप्टर्स करा देंगे। तो आइए आज हम पढ़ लेते हैं हम लोग हिंदी गद्य साहित्य के विकास का पार्ट थ्री। प्रश्न संख्या एक आपके स्क्रीन पर है। फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ पर स्थित है? बेहतरीन प्रश्न है। फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ पर स्थित है? आपके ऑप्शन हैं आगरा में, मद्रास में, कलकत्ता में या फिर पूना में। तो फोर्ट विलियम कॉलेज आपका कलकत्ता में है, सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अष्टयाम के रचयिता कौन है? तो हम बता दें अष्टयाम एक राम से संबंधित कृति है। इसमें राम के आठों प्रहरों का वर्णन है कि आठों प्रहरों में राम की दिनचर्या क्या है, राम कितने बजे सो के उठते हैं, दोपहर में क्या करते हैं, शाम को क्या करते हैं, मध्यरात्रि में क्या करते हैं। तो इस प्रकार अष्टयाम यानी आठों प्रहरों, जो दिन के आठ आठ जो प्रहर होते हैं पूरे चौबीस घंटे में, आठों प्रहरों का वर्णन है। इसमें राम की दिनचर्या का वर्णन है। अष्टयाम नाभादास के द्वारा लिखी गई कृति है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आप लगा देंगे, नाभादास। श्रृंगार रस मंडन के रचयिता कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र, महादेवी वर्मा, गोसाई विठलनाथ, राधाचरण गोस्वामी। श्रृंगार रस मंडन जो है वो गोसाई विठलनाथ की कृति है। सी ऑप्शन आपका सही होगा। नासिकेतोपाख्यान कई बार हम चर्चा कर चुके हैं, यम और नचिकेता की कहानी नासिकेतोपाख्यान में है और ये सदल मिश्र की लिखी हुई है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर टिक करेंगे। डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक है जहाँ से आप ये PDF डाउनलोड कर पाएंगे। टेलीग्राम ज्वाइन करना होगा आपको। Gyansindhucoachingclasses सही सही स्पेलिंग डालिएगा तो आपको हमारा चैनल मिलेगा, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा तो सारे नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम पर मिलते रहेंगे। जो बच्चे नहीं जानते हैं टेलीग्राम हाई स्कूल के, तो मैं बता दूं, जैसे व्हाट्सएप ऐप होता है ऐसे एक टेलीग्राम ऐप होता है। व्हाट्सएप में जैसे नंबर सर्च करते हो ऐसे ही टेलीग्राम पर उसी कॉलम में जाके नाम सर्च करना है, ठीक है। Gyansindhucoachingclasses। सुख सागर के रचयिता कौन है? लल्लू लाल हैं, मुंशी सदा सुखलाल हैं, इंशाअल्लाह खां हैं या फिर सदल मिश्र हैं। तो जो सुख सागर है वो सदा सुखलाल इसके रचयिता हैं। जैसे कि सुख सागर में सुख लिखा है तो सदा सुखलाल के नाम में भी सुख छुपा हुआ है। तो सदा सुखलाल का सुख सागर हो गया, इंशाअल्लाह खां का रानी केतकी की कहानी हो गई। अब देखिए माधव विलास के रचनाकार कौन है या माधव विलास के लेखक कौन है? विठलनाथ, नाभादास, लल्लू लाल या फिर गोकुलनाथ। तो माधव विलास जो रचना है वो लल्लू लाल की है।
ठीक है, प्रेम सागर भी रचना जो है वो लल्लू लाल की है, तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। वर्ण रत्नाकर के रचयिता कौन हैं? मथुरानाथ शुक्ल हैं, पंडित दौलत राम हैं, राम प्रसाद निरंजनी हैं, ज्योतिरीश्वर ठाकुर हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं है। तो वर्ण रत्नाकर जो है वो ज्योतिरीश्वर ठाकुर की लिखी हुई है, डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। प्रेम सागर के रचनाकार कौन हैं? तो लल्लू लाल प्रेम सागर के रचनाकार हैं। ठीक है, लल्लू लाल प्रेम सागर के रचनाकार हैं, अभी बताया हमने। बी ऑप्शन आपका सही होगा। देखिए बीस एमसीक्यू आपके ऑब्जेक्टिव आने हैं, कहाँ पे? ओएमआर पे। ठीक है, तो यहीं से आने हैं प्रश्न। खड़ी बोली गद्य के विकास का प्रारंभिक युग कौन सा माना जाता है? द्विवेदी युग, छायावाद युग, भारतेंदु युग या फिर छायावादोत्तर युग। तो खड़ी बोली गद्य का जब प्रारंभ हुआ था तो वो हुआ था भारतेंदु युग से। सी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही होगा। निम्नलिखित नामों में से कौन सा लेखक खड़ी बोली गद्य का प्रारंभिक लेखक है? ठीक है, कौन सा लेखक खड़ी बोली गद्य का प्रारंभिक लेखक है? तो यहाँ पर सदल मिश्र, दौलत राम, राम प्रसाद निरंजनी और राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद। यहाँ पर बात की गई है खड़ी बोली गद्य के प्रारंभिक लेखकों में जो है उसका नाम बताना है आपको। तो खड़ी बोली गद्य के लेखकों में यहाँ पर आपका नाम आता है राम प्रसाद निरंजनी। भाषा योग वशिष्ठ के लेखक राम प्रसाद निरंजनी है। राधा कृष्ण दास लेखक थे, किस युग के थे? भारतेंदु युग के थे, द्विवेदी युग के थे, छायावाद युग के थे या फिर छायावादोत्तर युग के थे? तो राधा कृष्ण दास जो थे वो भारतेंदु युग के लेखक थे, भारतेंदु के समकालीन थे, साथ में काम करते थे, लगभग मतलब लिखते थे। सौ अजान एक सुजान के लेखक कौन हैं? पंडित प्रताप नारायण मिश्र हैं, बालकृष्ण शर्मा हैं, बालकृष्ण भट्ट हैं, राय कृष्ण दास हैं या फिर लाला श्रीनिवास दास हैं। सौ अजान एक सुजान बालकृष्ण भट्ट की रचना है, तो आपका यहाँ पर बी ऑप्शन सही होगा। खड़ी बोली गद्य की प्रथम रचना कौन सी है? कवि वचन सुधा, गोरा बादल की कथा, कामायनी या फिर चिदम्बरा। खड़ी बोली गद्य की जो प्रथम रचना है वो गोरा बादल की कथा जटमल के द्वारा लिखी गई मानी जाती है। हिंदी साहित्य का इतिहास के लेखक कौन है? हिंदी साहित्य का इतिहास के लेखक अमर साहित्यकार, महान आलोचक, महान निबंधकार, महान इतिहासकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल। बी ऑप्शन आपका सही होगा। हिंदी साहित्य का इतिहास सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में ये पुस्तक प्रकाशित होती है। हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को गद्यकाल की संज्ञा किसने दी थी? हिंदी साहित्य के आधुनिक काल को गद्यकाल किसने कहा था? तो जिस, जिसने लिखा था हिंदी साहित्य का इतिहास, उसी रामचंद्र शुक्ल जी ने कहा था हिंदी गद्य साहित्य के आधुनिक काल को गद्यकाल कहा था।
प्रश्न नंबर 16 कहता है, प्रारंभिक गद्य लेखकों में दो राजाओं में से एक हैं। दो राजा थे, उनमें से एक कौन है? दो राजाओं में से एक हैं राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, और एक दूसरे राजा कौन थे? राजा लक्ष्मण सिंह थे। भारतेंदु युग से पूर्व गद्य के लेखक हैं। भारतेंदु युग से पूर्व गद्य के लेखक कौन हैं? मुंशी सदा सुखलाल हैं, रामचंद्र शुक्ल हैं, बालकृष्ण भट्ट हैं, महादेवी वर्मा हैं। सही जवाब आपका हो जाएगा ए, मुंशी सदा सुखलाल। तो दीप जले शंख बजे विधा है, रेखा चित्र है, ललित निबंध है, यात्रा वृत्तांत है या फिर संस्मरण है। दीप जले शंख बजे कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर का संस्मरण विधा की रचना है। ठीक है, हिंदी गद्य साहित्य, देखिए क्या है प्रश्न गया मेरे पीछे। हिंदी गद्य साहित्य के जनक माने जाते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल, पंडित लल्लू लाल, भारतेंदु हरिश्चंद्र, मुंशी निसार खां। तो अगर हम बात करते हैं हिंदी गद्य साहित्य के जनक, तो ये आपके भारतेंदु हरिश्चंद्र माने जाते हैं। कौन सा युग हिंदी गद्य के उत्कर्ष का सूर्योदय काल था? भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद युग, छायावादोत्तर युग। कौन सा युग हिंदी गद्य के साहित्य का? तो यहाँ पर भारतेंदु युग आप लगाएंगे, हिंदी गद्य के उत्कर्ष का सूर्योदय काल था। निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध आलोचक हैं? तो आपका पता होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल एक प्रसिद्ध आलोचक हैं। द्विवेदी युग का नामकरण किसके नाम पर हुआ था? तो महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर द्विवेदी युग का नामकरण हुआ था। छायावादोत्तर युग का काल क्या है? छायावादोत्तर काल कब से कब तक माना जाता है? तो सन 1938 से लेकर के वर्तमान तक जो युग चला वो छायावादोत्तर काल तक माना जाता है। और 1919 से 1938 तक का जो काल था वो छायावादी काल था। छायावादोत्तर काल के लेखक कौन हैं? छायावादोत्तर काल के जो लेखक हैं वे आपके बाबू गुलाब राय, यहाँ पर लगा लीजिएगा। छायावादोत्तर या शुक्लोत्तर के आ, शुक्ल, हाँ नहीं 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 विद्यानिवास मिश्र यहाँ पर सही जवाब होगा। ए ऑप्शन आपका विद्यानिवास मिश्र सही जवाब, ठीक है, विद्यानिवास मिश्र यहाँ पर सही जवाब होगा। विद्यानिवास मिश्र छायावादोत्तर काल के लेखक हैं। छायावादोत्तर युग के गद्य लेखक कौन हैं? जयशंकर प्रसाद तो छायावाद के ही हैं। माखनलाल चतुर्वेदी भी उसी के समकालीन हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी तो द्विवेदी युग के हैं, तो यहाँ पर सी ऑप्शन वासुदेव शरण अग्रवाल सही हो जाएगा। भारतेंदु युग के लेखक कौन हैं? भारतेंदु युग के लेखक सीधी सी बात है यहाँ पर बालकृष्ण भट्ट होंगे।
सदल मिश्र की रचना कौन सी है? तो नासिकेतोपाख्यान सदल मिश्र की रचना यहाँ पर हो जाएगी। काशी नागरी प्रचारिणी सभा के स्थापना किसने की थी? बाबू श्याम सुंदर दास। किसने? बाबू श्याम सुंदर दास ने की थी। और नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना हुई थी तो ये आपके द्विवेदी युग में हुई थी। भारतेंदु युग भी आपका सही हो सकता है क्योंकि दोनों युगों के मध्य में नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना हुई थी। द्विवेदी युग समाप्त हो रहा था, सॉरी भारतेंदु युग समाप्त हो रहा था और द्विवेदी युग प्रारंभ हो रहा था, तब इसकी स्थापना हुई थी। तो मध्य की कड़ी है, लेकिन इसको हम द्विवेदी युग में रखेंगे। चौरासी वैष्णवन की वार्ता के लेखक कौन हैं? चौरासी वैष्णवन की वार्ता गोकुलनाथ हैं, ठीक है, गोकुलनाथ, बी ऑप्शन सही होगा। हिंदी में नाटक रचना का प्रारंभ किस युग की देन है? तो हिंदी में नाटक रचना के जो प्रारंभ था वो भारतेंदु युग की देन है, भारतेंदु युग का माना जाता है। ध्रुव स्वामिनी नाटक के लेखक कौन हैं? ध्रुव स्वामिनी के लेखक तो जयशंकर प्रसाद हैं, चाहे ध्रुव स्वामिनी हो, राजश्री हो, कल्याणी परिणय हो, ठीक है, स्कंद गुप्त है, चंद्रगुप्त है, ध्रुव स्वामिनी है, प्रायश्चित है, ये सारे नाटक जयशंकर प्रसाद के हैं। ध्रुव स्वामिनी की रचना विधा क्या है? तो ध्रुव स्वामिनी सीधी सी बात है, नाटक है। निम्नलिखित में से नाटककार कौन है? रामचंद्र शुक्ल, मोहन राकेश। तो यहाँ पर मोहन राकेश नाटककार है। मोहन राकेश के आधे अधूरे, लहरों के राजहंस, आषाढ़ का एक दिन, ऐसे तमाम नाटक और एकांकियां मोहन राकेश जी ने लिखी हैं। तो यहाँ पर सही जवाब मोहन राकेश होगा। अंधेर नगरी, अंधेरा नहीं भाई साहब, अंधेर नगरी के रचनाकार कौन है? अंधेर नगरी के भारतेंदु हरिश्चंद्र रचनाकार हैं, ठीक है, कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन हैं? मुंशी इंशाअल्लाह खां रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं। द्विवेदी युग और छायावाद युग दोनों में काम करने, लेखन कार्य करने वाले जो हैं वो बाबू गुलाब राय हैं। सी ऑप्शन सही होगा। प्रश्न पूछा गया है बोर्ड परीक्षा में, राहुल सांकृत्यायन का वास्तविक नाम क्या है? तो केदारनाथ पांडे या केदार पांडे राहुल सांकृत्यायन के बचपन का वास्तविक नाम है। बाल मुकुंद गुप्त किस युग के लेखक थे? तो यहाँ पर ये गलत ऑप्शन है, ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन नहीं, प्रश्न ही गलत है, तो हटा दो उनतालीस नंबर। बाल मुकुंद गुप्त किस युग के लेखक थे? ठीक है, तो यहाँ पर बाल मुकुंद गुप्त जो हैं ये आपके द्विवेदी युग के लेखक थे।
यहाँ पर सही जवाब आप द्विवेदी युग भी लिख सकते हैं, भारतेंदु युग भी लिख सकते हैं, क्योंकि जो बालमुकुंद गुप्त जी हैं वो द्विवेदी युग तथा भारतेंदु युग दोनों के मध्य में खड़े हुए, समझ लो चौराहे पर खड़े हुए व्यक्ति हैं। ना तो पूर्ण रूप से वो भारतेंदु युग के हैं, ना द्विवेदी युग के हैं। अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में रेवाड़ी में जन्मे थे बाल बाबू बाल मुकुंद गुप्त जी। तो आप इनको ज़्यादातर द्विवेदी युग लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि अब 40 नंबर प्रश्न का उत्तर ड्रॉप कर दीजिएगा, कंफ्यूजन के कारण तमाम इसके उत्तर बन रहे हैं। तो स्कंदगुप्त नाटक के लेखक कौन हैं? स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामी, जयशंकर प्रसाद ही हैं। हमने पहले ही बताया आपको। जयशंकर प्रसाद का नाटक ध्रुव स्वामी, ध्रुव देवी, ध्रुवा कौमुदी महोत्सव। तो ध्रुव स्वामी जो है ये जयशंकर प्रसाद का नाटक है। अंधेर नगरी किस विधा की रचना है? तो अंधेर नगरी क्या है? अंधेर नगरी एक नाटक है। किसका है? भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। निम्न में से नाटक है, नाटक कौन सा उसने कहा था? ये तो कहानी है। तो यहाँ पर चंद्रगुप्त नाटक है, आंसू एक काव्य है और कलम का सिपाही ये जीवनी है। 45 नंबर प्रश्न कहता है निम्नलिखित में से कौन सी रचना नाटक है? सन्नाटा नहीं है, गरुड़ध्वज नाटक है, ठीक है। निम्नलिखित में से नाटक है त्रिशंकु आत्मनेपद विपथगा उत्तर प्रियदर्शी। यहाँ पर उत्तर प्रियदर्शी जो है नाटक है, ये आपके अज्ञेय का नाटक है उत्तर प्रियदर्शी। अजात शत्रु किस विधा की रचना है? तो अजात शत्रु भी एक नाटक है, और अगर आपसे पूछे किसका है तो जयशंकर प्रसाद जी का नाटक है अजात शत्रु। हिंदी का प्रथम नाटक कौन सा है? नहुष। गोपाल चंद्र गिरधर दास द्वारा लिखा गया नाटक है नहुष, ठीक है। संयोगिता स्वयंवर किसकी रचना है? संयोगिता स्वयंवर लाला श्रीनिवास दास की रचना है। और अंतिम प्रश्न है इस PDF का, लहरों के राजहंस कृति का संबंध गद्य की किस विधा से है? तो मोहन राकेश का लिखा हुआ नाटक है लहरों के राजहंस। आधे अधूरे और आषाढ़ का एक दिन, ये भी मोहन राकेश के नाटक हैं। आपको इसके नीचे उत्तर माला मिल जाएगा। यहाँ पर 40 नंबर प्रश्न और उनतालीस चालीस हटा दीजिएगा। यहाँ पर उनतालीस चालीस का कोई औचित्य नहीं है, उनतालीस नंबर गलत प्रश्न है, चालीस का प्रश्न उत्तर दूसरा है। तो यहाँ पर आपको चालीस का लगा लेना है। क्या मैंने अभी बताया था आपको चालीस का द्विवेदी युग लगा लेना है, तो बी ऑप्शन आपका सही होगा, ठीक है, चालीस का द्विवेदी युग, ठीक है। तो उम्मीद है आप लोग शेयर करते होंगे बहुत कायदे से। आप सभी ग्रुप में जोड़ दीजिए, सभी को ग्रुप में शेयर कर दीजिए, एक ग्रुप अपना आपस में अपने स्कूल का बना लीजिए, ठीक है। तो आ, उसमें जो है आप हमें भी जोड़ सकते हैं, ऐसा कुछ थोड़ी ना है, लेकिन बस ये है वार्तालाप आपस में नहीं होनी चाहिए बस, ठीक है, आपस में वार्तालाप नहीं होनी चाहिए। तो फिलहाल हमें मत जोड़िएगा किसी ग्रुप में, आप अपने अपने ग्रुप बना लीजिएगा और अपने अपने ग्रुप बनाने के बाद आराम से एक दूसरे को उसी ग्रुप पे शेयर कर दीजिएगा हमारे सारे PDF नोट्स और वीडियो। तो डिस्क्रिप्शन में पहली लिंक है जहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। पार्ट वन आप देखेंगे तो उसमें डाउनलोड करने का तरीका लास्ट में बताया है।